हे गाइस, मैं हूं Tushar Sahu and welcome to my channel. दोस्तों आज आपके लिए एकदम लेटेस्ट वीडियो लेके आया हूं। हमारे पास में latest Mahindra Bolero Neo N eight variant गाड़ी है, महिंद्रा के न्यू लोगों के साथ में आपको अभी मिलने लगी है। भाई इस गाड़ी के अंदर अभी हम लोग सारी लेटेस्ट एसेसरीज डाल रही हैं, तो वीडियो में आप आखिर तक बने रहिए, सारा डिटेल आपको इस वीडियो में मिलने वाला है। चलिए सब में पहले इस गाड़ी का एक ओवरव्यू ले लेते हैं। व्हाइट कलर की हमारी ये बोलेरो नियो गाड़ी है, जिसके इंटीरियर में आप देखें डुअल टोन कलर का डैशबोर्ड है, black and beige combination. Mahindra का न्यू लोगो आपको स्टीयरिंग पे मिल जाता है, स्टीयरिंग कंट्रोल बटन्स भी है और काफ़ी बढ़िया डिजिटल ओडोमीटर है। फ्लिप की ऑप्शन कंपनी आपको इस गाड़ी के अंदर प्रोवाइड कर रही है। अभी आप देखिए गाड़ी के अंदर यहाँ पर नाइन इंच का टच स्क्रीन डाला गया है, जो कंपनी वाला कैनवुड का सिस्टम था उसे हटा दिया गया है। रिवर्स पार्किंग कैमरा का इंस्टॉलेशन भी किया गया है। अभी आप देख सकते हैं गाड़ी के सीटों को बाहर निकाल लिया गया है, वो इसलिए ताकि हम इस गाड़ी के अंदर डाल सके फ्लोर लैमिनेशन। फ्रंट में आप देखेंगे तो इसमें महिंद्रा का न्यू लोगो आपको ग्रिल में देखने को मिल जाएगा। एन एट वेरिएंट है, इसलिए यहाँ पर कंपनी ने आपको फॉग लैम्प का ऑप्शन भी नहीं दिया है, तो यहाँ फॉग लैम्प भी हम लोग डालेंगे। फ्रंट में एबीएस गार्ड भी इसमें इंस्टॉल होगा। तो यहाँ देखेंगे सब में इंपॉर्टेंट भाई, अभी जो न्यू लोगो आ रहा है महिंद्रा का, तो वो आपको इसके व्हील कैप पे भी देखने को मिलेगा। ये कंपनी की जेन्युइन व्हील कैप्स है जो कि महिंद्रा लोगो के साथ में आपको मिलते हैं। बैक साइड में एलईडी एचडी कैमरा डाला गया है, जिसका व्यू आपको नाइन इंच के फुल टच एंड्रॉयड सिस्टम में देखने को मिलेगा। बैक साइड का फुट स्टेप अभी कंपनी का किसी किसी मॉडल में प्रोवाइड नहीं कर रही है, तो आफ्टर मार्केट ये बैक फुट स्टेप भी डाला गया है, जिससे देखिए प्रॉपरली यहाँ पर क्लैम्प की मदद से होल्ड किया गया है। तो ये बैक फुट स्टेप आप भी अपनी गाड़ी के लिए प्रेफर कर सकते हैं यदि आपको कंपनी से नहीं मिला है तो। बढ़िया है, ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन है और काफ़ी अट्रैक्टिव इसका लुक भी है, जिस पे आप पैर रख के गाड़ी के अंदर बैक साइड से एंटर कर सकते हैं। तो ये बैक फुट स्टेप आपको मिल जाता है बोलेरो नियो का। और इसके अलावा हम बात करें भाई तो इस गाड़ी के अंदर साइड फुट स्टेप भी डले हुए हैं। देखिए काफ़ी लेटेस्ट डिज़ाइन है इसका, ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन है। और यहाँ देखिए ये महिंद्रा का जेन्युइन साइड फुट स्टेप है, क्लैम्प की मदद से इसको भी यहाँ पर होल्ड किया गया है। तो अभी जो बोलेरो नियो गाड़ी मिल रही है उसमें साइड फुट स्टेप और बैक फुट स्टेप की अभी कमी हो रही है, तो कंपनी आपको कुछ टाइम बाद प्रोवाइड करती है। लेकिन यदि आपकी गाड़ी में ये चीज़ नहीं मिली है तो कोई दिक्कत नहीं, आफ्टर मार्केट आप इसे डलवा सकते हैं। तो यहाँ देखिए साइड फुट स्टेप का जो लुक आता है काफ़ी स्पोर्टी लुक में आपको देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है भाई। तो ये साइड फुट स्टेप भी आपने देख लिया। इसके अलावा हम बात करें भाई तो इस गाड़ी के अंदर अभी ऊपर में आप देखेंगे ब्लैक एंड सिल्वर कॉम्बिनेशन काफ़ी अट्रैक्टिव एबीएस क्वालिटी के रूफ रेल इंस्टॉल किए गए हैं, जो कि फुल लेंथ वाले आपको मिलते हैं। तो यहाँ देखिए फ्रंट साइड से लेकर बैक साइड तक पूरा का पूरा आपको ये रूफ रेल आपके रूफ को कवर करता हुआ देखा देखने को मिलेगा।
स्टिकी टाइप है, रियर साइड में थ्री एम टेप रहता है, उसे निकाल के इसे लगाया जाता है। और देखिए इसे लग, लगाने के बाद में इसका लुक कितना प्यारा है। तो डुअल टोन कलर में मिल रहा है, black and silver, looking wise बहुत ही बढ़िया है ये लगता है आपकी बोलेरो नियो गाड़ी के ऊपर। इसके अलावा यहाँ देखेंगे तो ये जो है डोर वाइजर है, सेट ऑफ सिक्स पीस आते हैं, डोर के ऊपर लग जाते हैं ब्लैक कलर के, और यहाँ देखिए महिंद्रा लिखा हुआ है। तो प्रॉपर ये महिंद्रा के डोर वाइजर आप अपनी बोलेरो नियो के लिए प्रेफर कर सकते हैं। ये भी चिपकाना होता है इसे, ये इसे लोअर गार्निश कहा जाता है। सेट ऑफ फोर पीस आते हैं, चारों ही डोर पे इसका इंस्टॉलेशन होता है और इसे लगाने के बाद में जो एक्सटीरियर व्यू है वो काफ़ी बढ़िया हो जाता है। तो यहाँ पर अब इसका इंस्टॉलेशन चल रहा है हमारा। चलिए इसके अलावा हम लोग बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बोलेरो का स्कब प्लेट जो कि स्टील वाला यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। और यहाँ आप देखेंगे तो ये जो हमारा कैनवुड का सिस्टम था उसे निकाल कर यहाँ पर नाइन इंच के फ्रेम के साथ में टच स्क्रीन का इंस्टॉलेशन किया गया है। इसका रिव्यू मैं आपको अभी दूंगा वीडियो के एंड में। और चलिए इसके अलावा हम लोग बात करें तो गाड़ी के लिए आपको टायर के पास में लगाने के लिए एक बढ़िया से मड फ्लैप की रिक्वायरमेंट रहती है। तो यहाँ देखिए ये मड फ्लैप है जो कि यहाँ पर चारों ही टायर्स के पास में इंस्टॉल किया गया। तो ब्लैक कलर के प्लास्टिक के मड फ्लैप रहते हैं, यहाँ बैक साइड के मड फ्लैप कुछ इस तरीके से रहता है, स्क्रू की मदद से इसे टाइट करना रहता है। और इसे आप अपनी गाड़ी के अंदर ज़रूर लगवाएं। ये आपको सेट ऑफ फोर पीस मिल जाते हैं। यहाँ देखिए यहाँ पर भी फ्रंट साइड के टायर के पास में इसका इंस्टॉलेशन किया गया है। तो मड फ्लैप भी इसके अंदर डाल दिया गया है। अब भाई क्या होता है, गाड़ी के अंदर आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा डस्ट ये ओरिजिनल कारपेट के ऊपर आपको देखने को मिल रहा है, धूल मिट्टी ज़्यादा लग रही है। तो इस फ्लोर के प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर इंस्टॉल किया जा रहा है फ्लोर लैमिनेशन। पहले सीटों को बाहर निकाल लिया गया है, उसके बाद में वैक्यूम क्लीनर से अभी ये जो जितनी भी धूल मिट्टी है इसको साफ़ करेंगे। Then इसके बाद में एक लेदर की सीट रहती है जिसे यहाँ पर इंस्टॉल किया जाएगा, तो उसे फ्लोर लैमिनेशन कहा जाता है। इससे आपकी जो गाड़ी है वाटरप्रूफ और डस्ट प्रूफ हो जाती है। अब यहाँ पर देखिए ये लैमिनेशन है, कुछ इस तरह के पैकिंग में आपको मिलता है और इसको देखिए इस तरीके से यहाँ पर इंस्टॉल किया जाएगा। यहाँ बैक साइड में देखिए ब्लैक कलर की जो पट्टी है इसको वेलक्रो स्टिक कहा जाता है। ये गाड़ी पे कारपेट पे जाके चिपक जाती है और इन फ्यूचर कभी आपको इसे निकालना है तो आप निकालवा भी सकते हैं। ये देखिए वन पीस में आपको ये पूरा का पूरा फ्लोर लैमिनेशन मिलता है जो कि आप अपनी गाड़ी के अंदर इंस्टॉल करवा सकते हैं। और ये अपनी गाड़ी के लिए आप ज़रूर इंस्टॉल करवाएं। इससे क्या होता है, आपकी जो गाड़ी का ओरिजिनल कारपेट वो हमेशा प्रोटेक्ट रहता है। धूल मिट्टी लगने पर या पानी गिरने पर बढ़िया आप गीले कपड़े से इसे साफ़ कर सकते हैं और चाहे तो इसके ऊपर अलग से मैटिंग कटवा के भी डाल सकते हैं। तो अभी हमारी नई गाड़ी है तो ये फ्लोर लैमिनेशन हम इस गाड़ी में लगा रहे हैं। सारे कॉर्नर्स जो है उसको फाइबर पार्ट के अंदर सील कर दिया जाता है जिससे ओरिजिनल कारपेट के अंदर धूल मिट्टी वगैरह नहीं जाती है। तो इसे इंस्टॉल करने के लिए देखिए सीटों को बाहर निकाला है और फ्रंट साइड से लेकर बैक साइड तक पूरा का पूरा ये जो लैमिनेशन है फ्लोर को कवर कर लेता है। तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन चल रहा है, आप देख सकते हैं पूरी गाड़ी को ये कवर करता है। और इसे लगाने के बाद में अब आपको डरने की ज़रूरत नहीं है भाई, धूल मिट्टी जाएगी नहीं और ये वाटरप्रूफ लैमिनेशन आपका फ्लोर को प्रोटेक्ट करके रखेगा। तो लैमिनेशन का भी यहाँ पर इंस्टॉलेशन चल रहा है। यहाँ आप देख सकते हैं पूरा का पूरा फ्रंट साइड से लेकर बैक साइड तक ये लैमिनेशन का इंस्टॉलेशन यहाँ पर हो चुका है। तो आप इसे अपनी गाड़ी के लिए बिल्कुल प्रेफर कर सकते हैं। जो सीटें हैं वो हमारी वापस से री इंस्टॉल होगी। सीट कवर के बारे में भी आपको बताता हूँ। उस चलिए दोस्तों, अभी गाड़ी के बैक साइड में हम लोग चले तो बम्पर गार्ड जो स्टील वाला है वो आपको इस तरीके से मिल जाता है, जिसका इंस्टॉलेशन यहाँ पर अभी होगा। तो आप भी अपनी गाड़ी के बैक साइड के बम्पर की प्रोटेक्शन के लिए स्टील गार्ड लगा सकते हैं। इसे लगाने से गाड़ी के जो सेंसर वगैरह वो प्रॉपर वर्क करते हैं, रिवर्स पार्किंग कैमरा भी प्रॉपर वर्क करता है और बैक साइड से कोई गाड़ी को आपकी हिट करे तो उससे आपका जो बम्पर है कंपनी का वो प्रोटेक्ट हो जाता है। तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर एन गाड़ी के अंदर हमारा ये जो रियर गार्ड है उसका इंस्टॉलेशन चल रहा है और इंस्टॉलेशन होने के बाद में देखिए कुछ इस तरीके से आपको व्यू देखने को मिलेगा। अब इसे इंस्टॉल कैसे किया जाता है तो बैक साइड में अंदर में क्लैम्प की मदद से इसे होल्ड किया जाता है, जिससे ये प्रॉपरली यहाँ पर फिक्स हो जाता है। और लगने के बाद आप लोग देख सकते हैं कितना बढ़िया है। अब आपकी जो गाड़ी है बैक साइड से प्रोटेक्ट हो जाती है। कोई भी बाइक वाला यदि आपकी गाड़ी को पीछे से हिट करता है तो आपका जो कंपनी का सेंसर है, कैमरा है, ओरिजिनल बम्पर है, वो प्रोटेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पर ये चीज़ भाई लग चुकी है। और देखिए यहाँ पर मैं एक बार आपको इंस्टॉलेशन बता दूं तो ये देखिए ये दो क्लैंप है, ये क्लैंप की मदद से यहाँ पर इसको नट को टाइट कर दिया जाएगा, जिससे ये जो है यहाँ पर होल्ड हो जाएगा। तो काफ़ी इजी इंस्टॉलेशन है, आप खुद भी इसका इंस्टॉलेशन कर सकते हैं। ये एक क्लैंप यहाँ पर लग गया और ये नट से इसको टाइट कर दिया जाएगा और दूसरे साइड में भी सेम एज it is ऐसा ही इसका इंस्टॉलेशन होने वाला है। तो इस तरीके से आप भी अपनी बोलेरो नियो गाड़ी के लिए ये बैक साइड का स्टील गार्ड का इंस्टॉलेशन करवा सकते हैं। बढ़िया है, अच्छा है और बैक साइड से आपके बम्पर को प्रोटेक्ट भी करके रखेगा। चलिए अभी मैंने जैसे कि बताया था बोलेरो नियो एन एट के अंदर कंपनी आपको फॉग लैम्प्स नहीं देती, तो महिंद्रा बोलेरो के जेन्युइन आपको ये फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं जो कि येलो कलर के आते हैं। प्रॉपर इंस्टॉल हो जाते हैं बम्पर में, लेफ्ट और राइट दोनों ही आपको पीस मिलते हैं और काफ़ी बढ़िया इसका लुक भी रहता है। तो अभी इसका इंस्टॉलेशन हमारी गाड़ी में चल रहा है, आप देख सकते हैं। ये जो दो पीस हैं इस तरीके से यहाँ पर इंस्टॉल हो जाते हैं और जो कंपनी का फ्रेम है उसके अंदर ही इसका इंस्टॉलेशन किया जाता है। तो आपको जो ब्लैक कलर की फ्रेम दिखता है उसी के अंदर कटिंग करके इसको लगाया जाता है। और यहाँ देखिए बैक से यहाँ पर भी आपको इस तरीके से ब्लैक कलर का ये पोर्शन कवर अप करके दिया है। तो यहाँ पर हमारे जो फॉग लैम्प्स है वो इंस्टॉल हो जाने प्रॉपर है, जेन्युइन है और काफ़ी बढ़िया इसका लुक भी है। तो देखिए ये जो है इस तरीके से जो कंपनी का फ्रेम हम लोगों ने निकाल लिया उसमें यहाँ पर अब इसे इंस्टॉल करके फ्रेम को कट किया जाएगा जिस पर ये फॉग लैम्प इंस्टॉल होगा। तो अभी इसका प्रोसेस चालू है, जो वायर्स वगैरह हैं वो अंदर ही बैटरी से कनेक्ट कर दिए जाएंगे। तो आप अपनी गाड़ी के से ही स्टीयरिंग से ही फॉग लैम्प को ऑन कर पाएंगे। तो अभी इसका इंस्टॉलेशन चल रहा है। देखिए यहाँ दोनों के दोनों इसे इंस्टॉल कर दिए गए। बम्पर को पहले पूरा निकालना पड़ा था, then उसके बाद में इसका इंस्टॉलेशन किया गया। यहाँ पर देखिए प्रॉपरली आपको ये फॉग लैम्प देखने को मिल जाते हैं जो कि एन टेन वेरियंट के अंदर कंपनी प्रोवाइड करती है। येलो कलर का लाइट आपको इसमें देखने को मिलेगा। काफ़ी ज़्यादा इसका पावर है और कंपनी के जेन्युइन ये फॉग लैम्प्स आपको बोलेरो गाड़ी के लिए मिल जाते हैं आफ्टर मार्केट। तो आपके पास में N four N eight variant है तो आप ये फॉग लैम्प्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। सेट ऑफ टू पीस आते हैं और ये देखिए यहाँ पर काफ़ी बढ़िया इसका लुक है और ये है ना आपकी गाड़ी को काफ़ी बढ़िया लाइट भी प्रोवाइड करते हैं।
चलिए इसके अलावा हम लोग
बात करें तो यहाँ पर आपको मिल जाता है Mahindra Bolero Neo का full chrome kit combo pack, जिसके अंदर ये सारे क्रोम एलिमेंट्स आपको इस बॉक्स के अंदर मिल जाते हैं। तो इसे क्या होता है, इसे आप अपनी गाड़ी के अंदर लगा सकते हैं। थ्री एम टेप की मदद से बैक साइड में इसको चिपकाना रहता है, तो ऑलरेडी लगा रहता है। यहाँ आप देखिए हेडलाइट के अंदर इसका इंस्टॉलेशन किया गया है। इससे गाड़ी का जो एक्सटीरियर लुक है ना काफ़ी बढ़िया हो जाता है। तो यहाँ आप देख सकते हैं हेडलाइट में लगा दिया, तो फ्रंट साइड के दोनों हेडलाइट के लिए आपको ये पीस मिल जाता है जो कि यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है। साथ ही हम बात करें तो इसमें जो फ्रंट लुक आता है हेडलाइट में ये लगाने के बाद में बहुत बढ़िया हो जाता है। इसके साइड मिरर क्रोम आपको मिल जाता है, दोनों साइड मिरर के क्रोम भी आपको इस बॉक्स के अंदर दिए जाते हैं। साथ में हम बात करें तो यहाँ टेल लैम्प के लिए भी क्रोम आपको दिया जाता है। बैक साइड के टेल लैम्प है, दोनों साइड के टेल लैम्प के लिए क्रोम मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया इसका लुक है और इंस्टॉल होने के बाद में गाड़ी काफ़ी अट्रैक्टिव लगने लगती है। चलिए नेक्स्ट क्रोम एलिमेंट्स की मैं बात करूं तो डोर हैंडल क्रोम भी आपको उसमें मिल जाते हैं। तो डोर हैंडल क्रोम के साथ साथ फिंगर गार्ड भी आपको दिया जाता है। टेल लैम्प के दोनों साइड के जो क्रोम है इंस्टॉल होने के बाद में इनका जो लुक है काफ़ी डिसेंट होता है। इसे फिंगर गार्ड कहा जाता है। देखिए डोर हैंडल के बैक साइड में लगा हुआ है। सेट ऑफ फोर पीस आते हैं और ये यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया गया है। इसके ऊपर में लगाया जाएगा भाई डोर हैंडल क्रोम, तो वो आपको बताता हूँ। अभी आप देख सकते हैं कि जो फिंगर गार्ड लगा हुआ है इसके ऊपर में क्रोम लग जाएगा। ये है भाई डोर हैंडल क्रोम, ये देख सकते हैं आप। ये रेड कलर को जो टैप टेप है इसको निकाल के आपको इस तरीके से चिपकाना होता है और ये फिंगर गार्ड जो है इसके ऊपर में ये डोर हैंडल क्रोम इस तरीके से लग जाता है। साथ ही साथ ये आप देख सकते हैं जो चाबी लगाने के लिए होल दिया गया है तो वो वाला भी पार्ट आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो टू पार्ट में आपको इस तरीके से इसे इंस्टॉल करना होता है। तो ये भाई हमारा door handle chrome finger guard के साथ में यहाँ पर इंस्टॉल हो गया। देखिए अभी कितना बढ़िया इसका लुक लग रहा है इंस्टॉल होने के बाद में। आपको दूर से भी दिखाऊंगा मैं। ये हमारा फिंगर गार्ड है, इसमें भी अभी हमारा जो डोर हैंडल क्रोम है उसका इंस्टॉलेशन होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं। तो ये सारे क्रोम एलिमेंट्स आपको क्रोम किट बॉक्स के अंदर दिए जाते हैं, तो आप सारे के सारे एलिमेंट्स खुद भी अपनी गाड़ी के अंदर लगा सकते हैं। अब देखिए जो बैक साइड में स्टेपनी कवर है उसके लिए भी बोलेरो लेटर वाला ही क्रोम आपको मिल जाता है, जिसे आप स्टेपनी के ऊपर लगा सकते हैं। काफ़ी बढ़िया इसका लुक आता है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं बैक साइड के जो डोर हैंडल क्रोम है उसमें भी इसका इंस्टॉलेशन कर दिया गया। तो बोलेरो लेटर वाला स्टेपनी क्रोम आपको मिल जाएगा। यहाँ देखिए ये जो है door handle chrome back side के डोर के लिए भी यहाँ पर इंस्टॉल कर दिया है।
टेल लैम्प हो गया है और हमारे जो door handle chrome finger guard के साथ में यहाँ पर इंस्टॉल हो गए हैं। तो ये सारे के सारे क्रोम क्रोम एलिमेंट्स आपको आपकी बोलेरो नियो के लिए मिल जाते हैं। तो यहाँ से आप देखिए ऊपर में लग गया roof rail, door visor, chrome के side foot step, wheel cap, ये सारी एसेसरीज लगने के बाद में गाड़ी का लुक काफ़ी बढ़िया आ जाता है। देखिए इसे लोअर गार्निश, जैसे कि मैंने आपको बताया था, ये क्रोम वाली लोअर गार्निश रहती है, सेट ऑफ फोर पीस आती है, इसे आप लगा सकते हैं। ये क्रोम किट के साथ में नहीं आती, इसको आपको अलग से लेना होता है। तो आप देख सकते हैं आप गाड़ी का जो एक्सटीरियर लुक है कितना बढ़िया हो गया है, अट्रैक्टिव हो गया है ये सारी एसेसरीज डलने के बाद में। अब हम बात करेंगे जो हमारा एक आखिरी वाला जो क्रोम एलिमेंट है वो रह गया था। तो यहाँ देखिए रिफ्लेक्टर के पास में यहाँ पर ये क्रोम मिल जाता है और इसे भी same as it is three M जो टेप रहता है बैक साइड में उसको निकाल कर चिपकाना होता है। तो इस तरीके से आपके जो क्रोम किट कॉम्बो पैक के अंदर जितने भी एलिमेंट्स आते हैं आप इस तरीके से अपनी बोलेरो नियो गाड़ी के लिए इंस्टॉल कर सकते हैं या किसी से करवा सकते हैं। अब बात करेंगे हम लोग भाई गाड़ी के एक एक्सटीरियर व्यू की। तो यहाँ आप देख सकते हैं भाई गाड़ी में क्रोम किट लग गया है, रूफ रेल लग गया है, डोर वाइजर लग गया है, साइड फुट स्टेप लग गया है। अभी एक चीज़ और है, छोटी सी एसेसरी, कार डोर गार्ड इसे कहा जाता है। सेट ऑफ फोर पीस आते हैं और ये है ना काफ़ी बढ़िया होते हैं। तो यहाँ देखिए डोर गार्ड का इंस्टॉलेशन यहाँ पर किया गया। इसे लगाना इसलिए ज़रूरी है कि कभी भी आप गाड़ी का गेट खोलें, कहीं बगल में दीवार हो, तो आपकी जो डोर है उस पर हिट नहीं होता है, इस, इस डोर गार्ड के ऊपर हिट होता है, जिससे आपका जो डोर प्रो प्रोटेक्ट रहता है। यहाँ आप देखेंगे नाइन इंच का full touch Android system two plus sixteen G B variant के साथ में यहाँ पर लगाया गया है। जो कैनवुड का सिस्टम था उसे निकाल लिया गया, उसके बाद में यहाँ पर इंस्टॉल किया गया है भाई नाइन इंच का फुल टच एंड्रॉयड सिस्टम। इसकी जानकारी अभी आपको देता हूँ। उससे पहले आप देखिए फुल बकेट सीट कवर्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, चॉकलेट कलर के कवर्स का इंस्टॉलेशन यहाँ पर किया जा रहा है। आपकी जो सीटें हैं उसको बढ़िया कंफर्ट देने के लिए ये कवर्स यहाँ पर लगाए गए हैं, जो कंपनी के कवर्स हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए भी। साथ ही साथ यहाँ आप देखेंगे तो जो स्टीयरिंग का व्हील है उस पर भी ये कवर लगाया जा रहा है, जो हमारे सीट कवर है इससे मैचिंग कवर यहाँ पर सिलाई करके यहाँ पर लगाया जा रहा है। इससे आपको ग्रिपिंग अच्छी मिलती है और लॉन्ग जर्नी आप करते हैं तो देखिए कितना प्यारा ग्रिपिंग आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा इस स्टीयरिंग कवर का। तो फुल जो हमारा चॉकलेट कलर का सीट कवर है उसी से मैचिंग ये आपको स्टीयरिंग कवर मिल जाता है। और ये हमारे चॉकलेट कलर के जो सीट कवर है यहाँ पर इंस्टॉल कर दिए गए। सीटें जो बाहर निकाली गई थी वो वापस से री इंस्टॉल कर दी गई है। ये मिडिल रो वाली सीटें आप देख सकते हैं जिसमें सारे सीट कवर्स यहाँ पर डाल दिए गए हैं। तो आपने देखा कि किस तरीके से भाई आप एक्सटीरियर एसेसरीज और इंटीरियर एसेसरीज को लगवा सकते हैं अपनी गाड़ी के अंदर। और यहाँ आप देखेंगे तो भाई अब मैं आपको बताता हूँ जो टच स्क्रीन है सिस्टम है उसके बारे में। तो टू जी बी रैम और सिक्सटीन जी बी रोम के साथ में ये डिस्प्ले मिल जाता है। इसे लगाने के लिए एक फ्रेम की रिक्वायरमेंट है जो कि आप ब्लैक कलर की प्लास्टिक की फ्रेम देख रहे हैं, उसको लगाना होता है इस डिस्प्ले के अंदर। यहाँ आप देखिए कैप्टिव टच है, एफ एम रेडियो और सारी चीज़ें इसके अंदर पहले से ही प्री इंस्टॉल्ड है। यहाँ आप देखेंगे तो वीडियो क्वालिटी भी आपको इसकी बहुत बढ़िया मिल जाती है। फुल एच डी वीडियो आप यूट्यूब से प्ले कर सकते हैं।
इंटरनेट कनेक्टिविटी करने के लिए इसके अंदर वाईफाई दिया गया है, तो अपने मोबाइल फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन करके वाईफाई के थ्रू इंटरनेट कनेक्टिविटी आप ले सकते हैं। यहाँ देखिए वीडियो की क्वालिटी का एक छोटा सा आपको वीडियो प्ले करके मैं दिखा देता हूँ। तो ये वीडियो क्वालिटी आपको इस तरह से मिल जाती है। स्टीयरिंग कंट्रोल देखिए, इसके जो हमारे एन एट वेरिएंट है कंपनी के स्टीयरिंग कंट्रोल इसमें डले हुए हैं, तो यहाँ से आप वर्क कर सकते हैं। ये देखिए इसका अटैचमेंट भी यहाँ पर कर दिया गया है, तो स्टीयरिंग कंट्रोल को भी ये कनेक्ट कर लेता है। इसके अलावा रिवर्स पार्किंग कैमरा का अटैचमेंट किया गया है और साथ ही साथ फाइल मैनेजर देखिए तो पेन ड्राइव लगा के भी आप मूवी वगैरह इसके अंदर चला सकते हैं। एफएम रेडियो तो ऑलरेडी है इसमें। इक्वलाइज़र काफ़ी बढ़िया है, जो कि आपके कंपनी के निपॉन के जो चार्ज स्पीकर लगे हैं उसके साथ में इसका कनेक्शन किया है। जीपीएस, गूगल मैप का इस्तेमाल इसके साथ में आप कर सकते हैं। तो कहने का ये मतलब है कि जिस तरीके से आप अपना एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन चलाते हैं सेम एज इट इज़ वैसे वर्क करता है। या रिवर्स पार्किंग कैमरा का व्यू रिवर्स गियर डालने पे आपको मिल जाता है। काफ़ी बढ़िया इसका रिस्पॉन्स है two plus sixteen G B variant के साथ में। तो भाई ये था हमारा बोलेरो नियो एन एट की सारी एसेसरीज़ का इंस्टॉलेशन। इसमें से कोई भी एसेसरीज यदि आपको पसंद आती है, आपको चाहिए तो बिल्कुल हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इसे हम आपको होम डिलीवर करा देंगे। तो भाई मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद, जय भारत।